Hello students, welcome to Shiv Shankar G K G S. Shiv Shankar G K G S में एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। तो स्टूडेंट्स, आप लोग का चल रहा था पारा मेडिकल प्रवेश परीक्षा 2022 के लिए जीएस का सामान्य विज्ञान से बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, जो परीक्षा में बार बार क्वेश्चन पूछा जाता है। वीडियो पूरा देखना है और सारे क्वेश्चन को याद कर लेना है और इस वीडियो को अपने दोस्तों के पास शेयर करना है। तो पहला क्वेश्चन कहता है, निम्न में से कौन सा हाइड्रोजन का आइसोटॉप है? ऑप्शन ए में दिया protium, option B deuterium, option C tritium और ऑप्शन डी ऊपर के सभी। तो देखिए कहता है हाइड्रोजन का आइसोटॉप, पता हाइड्रोजन का जो आइसोटॉप है वो प्रोटियम, ड्यूटेरियम, ट्रिटियम तीनों है। राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर डी ऊपर के सभी। उसके बाद फिर अगला नंबर क्वेश्चन कहता है, फसल संयंत्र का कवक रोग निम्न में से कौन सा है? ऑप्शन ए आलू की पत्तियों का मुड़ना, ऑप्शन बी कपास का बेल्ट और ऑप्शन सी चावल में तुषार और ऑप्शन डी आलू में भूरी सड़ांध। तो देखिए फसल संयंत्र का जो कवक रोग है वो है आपका कपास का यहाँ पे बिलट, जो क्या होता है कि फसल संयंत्र से कपास की जो क्षति होती है। तो राइट आंसर यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर बी। उसके बाद फिर अगला नंबर क्वेश्चन कहता है, परमाणु विखंडन प्रतिक्रिया के दौरान उत्पन्न ऊर्जा का प्रयोग किया जाता है। ऑप्शन ए ईंधन बनाने में, ऑप्शन बी बिजली बनाने में, ऑप्शन सी ताप पैदा करने में और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो परमाणु विखंडन प्रतिक्रिया के दौरान उत्पन्न ऊर्जा का जो प्रयोग किया जाता है वह बिजली बनाने में किया जाता है। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर बी। उसके बाद फिर अगला नंबर क्वेश्चन कहता है, इनमें से कौन गैसों के प्रसारण का एक उदाहरण है? ऑप्शन ए में दिया है खाने की सुगंध, ऑप्शन बी अगरबत्ती की खुशबू, ऑप्शन सी इत्र की महक और ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। तो देखिए कहता है इनमें से कौन गैसों का प्रसारण एक उदाहरण है, तो वो है आपका इनमें से सभी। तो राइट आंसर यहाँ पे हो जाता है आपका ऑप्शन नंबर डी। उसके बाद फिर अगला नंबर क्वेश्चन कहता है कि निम्न में से किसमें अधिक ताप है? ऑप्शन ए में दिया है बर्फ, ऑप्शन बी में दिया उबलते पानी, ऑप्शन सी में दिया भाप और ऑप्शन डी में दिया ऊपर के सभी। देखिए जो अधिक ताप है वो भाप में सबसे ज़्यादा अधिक ताप पाया जाता है। तो राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर सी। उसके बाद अगला नंबर क्वेश्चन कहता है, इनमें से कौन महामारी और स्थानिक दोनों प्रकार की बीमारी है? ऑप्शन ए में टाइफाइड, ऑप्शन बी में दिया है हैजा और ऑप्शन सी में दिया है पोलियो और ऑप्शन डी में दिया है खसरा। देखिए कहता है कि इनमें से कौन महामारी और स्थानिक दोनों प्रकार की बीमारी है, तो वो है आपका हैजा। तो राइट आंसर यहाँ पे हो जाता है आपका ऑप्शन नंबर बी।
उसके बाद अगला नंबर क्वेश्चन कहता है कि निम्न में से कौन सा ग्राफीन के बारे में सही नहीं है। ऑप्शन ए में दिया है कार्बन के allotrope, option B three dimensional structure और ऑप्शन सी परमाणु जाली के रूप में और ऑप्शन डी हनीकॉम्ब स्ट्रक्चर। तो देखिए ग्राफीन के बारे में जो सही नहीं है वह है थ्री डायमेंशनल स्ट्रक्चर। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर बी। उसके बाद अगला नंबर क्वेश्चन कहता है रेजिन क्या है। ऑप्शन ए में दिया है एक बहुलक, option B virus, option C malware और ऑप्शन डी सर्च इंजन। तो देखिए रेजिन जो है ये आपका एक मेलवेयर है। तो रेजिन जो होता है एक मेलवेयर ही होता है। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर जो है हो जाता है ऑप्शन नंबर सी। उसके बाद फिर अगला नंबर क्वेश्चन कहता है लीफाई के लिए गलत कथन कौन सा है। ऑप्शन ए में दिया यह एक प्रकाश आधारित संचार प्रणाली है। ऑप्शन बी में दिया है यह एक वायर कनेक्शन है। ऑप्शन सी में दिया है यह डायरेक्ट टेक्निकल संचार पर आधारित है और ऑप्शन डी में दिया है रेडियो आवृत्ति संकेतों का उपयोग। देखिए लीफाई के लिए जो गलत कथन है वो वह है इसमें आपका कि यह एक वायर कनेक्शन, ये वायर कनेक्शन नहीं है। तो आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर बी, यह एक वायर कनेक्शन है। उसके बाद फिर अगला नंबर क्वेश्चन कहता है कि सबसे बड़ा अणु कौन सा है जो मानव तन का एक हिस्सा है। ऑप्शन ए गुणसूत्र ए, ऑप्शन बी गुणसूत्र दो और ऑप्शन सी गुणसूत्र थ्री और ऑप्शन गुणसूत्र चार। तो देखिए यहाँ पे दिया है कि सबसे बड़ा अणु जो है मानव तन का एक हिस्सा गुणसूत्र एक है। Right answer option number A. उसके बाद अगला नंबर क्वेश्चन दिया है कि पहले प्रकाश की गति को किसने मापा था। ऑप्शन ए में दिया है मार्क ओरोसन, ऑप्शन बी में दिया है लो लॉस रोमर, ऑप्शन सी में दिया है एडविन हबल और ऑप्शन डी में दिया है टाइको ब्राहे। देखिए यहाँ पे कहता है सबसे पहले प्रकाश को जो मापा है वो है आपका ओ लॉस रोमर। Right answer option B. अगला क्वेश्चन, गिरगिट रंग क्यों बदलता है? ऑप्शन ए में दिया अन्य जानवरों से बचने के लिए रंग बदलते हैं। ऑप्शन बी में दिया है गर्मी प्रबंधन के लिए रंग बदलते हैं। ऑप्शन सी में दिया है गिरगिट वातावरण के प्रति संकेत के रूप में रंग बदलते हैं। और ऑप्शन डी में दिया है कि ऊपर में से कोई भी नहीं। तो देखिए गिरगिट जो रंग बदलता है तो रंग बदलने का कारण है गर्मी प्रबंधन, गर्मी प्रबंधन के लिए रंग बदलते हैं। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाता है आपका ऑप्शन नंबर बी।
उसके बाद फिर अगला नंबर क्वेश्चन कहता है कि के इकाई को निम्नलिखित में से क्या मापने के लिए प्रयोग किया जाता है? ऑप्शन ए में दिया है इलेक्ट्रिक, ऑप्शन बी ध्वनि और ऑप्शन डी सी में दिया है तापमान और ऑप्शन डी ऊपर में से कोई नहीं। तो देखिए केल्विन इकाई को जो मापने के लिए प्रयोग किया जाता है वह तापमान को मापने में प्रयोग किया जाता है। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर सी। उसके बाद अगला नंबर क्वेश्चन कहता है विटामिन बी वन की कमी से कौन सी बीमारी होती है? Option A rickets, option B रतौंधी, ऑप्शन सी रक्तअल्पता और option D beri beri. Vitamin B one की कमी से जो बीमारी होती है वो होता है आपका beri beri. Right answer option number D. उसके बाद अगला नंबर क्वेश्चन कहता है राइनो वायरस की वजह बनता है? ऑप्शन ए आम जुकाम, ऑप्शन बी सिर दर्द और ऑप्शन सी कफ और ऑप्शन डी घुटनों में दर्द। तो देखिए राइनो वायरस की जो कारण होता है वह होता है आम जुकाम। आम जुकाम के कारण ही राइनो वायरस बन जाता है। Right answer option number A. उसके बाद अगला क्वेश्चन कहता है निम्नलिखित में किसी स्टार क्वीन नेबुला के रूप में जाना जाता है? ऑप्शन ए में मेसियर सोलह, option B Messier five, option C N G C तैंतीस बहत्तर और ऑप्शन डी एन जी सी बत्तीस तिरानवे। तो देखिए स्टार क्वीन नेबुला के रूप में जो जाना जाता है वह है मेसियर सोलह। राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए। उसके बाद अगला नंबर क्वेश्चन कहता है कितना कुल ऑक्सीजन और रक्त शरीर में मस्तिष्क द्वारा इस्तेमाल किया जाता है? ऑप्शन ए बीस परसेंट, ऑप्शन बी पचास परसेंट और ऑप्शन सी पचहत्तर परसेंट और ऑप्शन डी पैंतीस परसेंट। तो देखता है यहाँ पे कह रहा है कि कुल ऑक्सीजन रक्त शरीर में मस्तिष्क द्वारा इस्तेमाल जो किया जाता है वह बीस परसेंट इस्तेमाल किया जाता है। राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर ए। उसके बाद अगला क्वेश्चन कहता है मानव शरीर में सबसे छोटी हड्डी कौन सी है? ऑप्शन ए में पटेला, ऑप्शन बी स्टेपीज और ऑप्शन सी टिबिया और ऑप्शन डी ह्यूमरस। तो देखिए मानव शरीर की जो सबसे छोटी हड्डी होती है वह है स्टेपिस। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर बी। उसके बाद फिर अगला नंबर क्वेश्चन कहता है कि मात्र दो ऊतक कौन से हैं जो खून से ऑक्सीजन प्राप्त नहीं करते? ऑप्शन ए नखूना और कॉर्निया, ऑप्शन बी त्वचा और मस्तिष्क, ऑप्शन सी उंगलियां और नाक और ऑप्शन डी पैर और भुजा। देखिए दो ऊतक ऐसे हमारे शरीर में जो खून से ऑक्सीजन नहीं प्राप्त करते हैं वो है आपका नाखून और कॉर्निया, आँख का जो कॉर्निया होता है वो।
तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर ए। उसके बाद अगला नंबर क्वेश्चन कहता है कि आँख का कौन सा भाग आँख के रंग का निर्धारण करता है? ऑप्शन ए पुतली, option B iris, option C cornea और ऑप्शन डी आईलिड। देखिए आँख का कहता है कौन सा भाग जो आँख के रंग का निर्धारण करता है, तो वो निर्धारण करने का काम करता है वो है आपका आयरिस। तो राइट आंसर है यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर बी। तो स्टूडेंट्स ये था इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। इस वीडियो को शेयर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक हमारे चैनल पर बने रहिएगा।